हलो फ्रेंड वेलकम तो दे चैनल दोस्तों आज के इस वीडियो में कंपैर करते हैं दो सिक्स कोर प्रोसेसर का जो कि दोस्तों 60,000 की लैपटॉप में आपको देखने को मिलता हैं और काफी बढ़िया प्रोसेसर हैं दोस्तों यह हैं इंटल का i5-10500H और राइजन 5-4600H दो नहीं प्रोसेर को मैं कंपैर करूंगा इनकी इस्पैक्स के रिकॉर्डिंग तो सबस्ते बात करते हैं जनरल स्पैसिफिकेसंस की दोस्तों इंटल का i5-10500H है 10th generation प्रोसेर जो की इंटल के रफ से आता है architecture है Cometic S series का और यहां पर technology इस्तेमाल की गई है 14-nm की है 64-bit processor दोस्तों और यह first available हुआ था quarter 2 में 2020 के अब बात करते हैं राजन 5 4600H की दोस्तो यह है AMD की तरफ से आने वाला Gen 3 का प्रोसेसर यहां पर जो आर्किटेक्ट्चर इस्तमाल हुआ है वो है रिनौर जैन 2 का टेक्नोलोजी है 7 नानोमेटर की और यह भी दोस्तो 64-bit प्रोसेसर है फर्स्ट अबेलबल हुआ था क्वार्टर वन में 2020 की अब बात करते हैं दोस्तो CPU कोर्स और फ्रिक्वेंसी की दोस्तो i5-10500H आता है 6-core ट्रेट्रीट्स के साथ में इसकी जो बेस फ्रिक्वेंसी है वो 2.5 GHz की है और टर्बो बुस्ट फ्रिक्वेंसी है 4.5 GHz की लेकिन दो i5-10500H की तो यहां पर भी आपको 6-core 12-fritz मिलते हैं बेस फ्रिक्वेंसी है 3 GHz की और सारे कोर्स टर्बो बुस्ट होते हैं 4 GHz तक यानि कि इस प्रोसर में आपको multi-core performance अच्छी मिलती है और यहां पर भी आपको hyper-threading मिल जाती है अब बात करते हैं दोस्तों इंटलनल ग्राफिक्स की दोनों ही CPUs इंटलनल ग्राफिक्स के साथ आते हैं i5-10500H आता है Intel UHD Graphics 630 के साथ में इसकी फ्रिक्वेंसी है 1.5 GHz की Max Displays support करता है 3 को और इसमें आपको DirectX version 12 भी मिल जाता है वहीं बात करें AMD Ryzen 5 4600H की तो यहां पर आपको AMD Radeon 6 ग्राफिक्स मिलते हैं और जो GPU की फ्रिक्वेंसी है वो 1.5 GHz की है यहां पर भी आप Maximum 3 Displays को connect कर सकते हैं DirectX version 12 आपको यहां पर मिल जाता है यानि कि यहां पर GPU में Ryzen 5 4600H आगे निकल जाता है अब बात करने दोस्तों Memory और PCIe version की तो यहां पर बात करें i5 10500H की तो यहां पर दोस्तों Memory support है वो 293 MHz तक ही है और Maximum Memory यह processor support करता है 128 GB तक का dual channel memory support करता है और जो L3 catch है इस processor का वो है 12 MB का PCIe version दोस्तों यहां पर मिलता है आपको 3.0 वहीं बात करें AMD Ryzen 5 4600H की तो यहां पर जो memory support करता है वो 3200 MHz clock वाली memory को support करता है Max memory आप upgrade कर पाएंगी 32 GB तक dual channel memory को यह भी support करता है और जो L3 catch है वो है 11 MB का PCIe version है दोस्तों 3.0 तो यहां पर दोस्तों जो memory clock है वो Ryzen 5 4600H extra यानि की 3200 MHz तक को support करता है तो यहां पर यह आगे निकल जाता है अब बात करते हैं तो thermal management का तो i5 10500H का तो TDP है वो 45 Watt का है और इसकी जो down TDP है वो 35 Watt की है max temperature यहां पर 100 तक जाता है और वहीं बात कर राइजन 5 4600H की तो यहां पर जो TDP है वो भी 45 Watt की है और यहां पर TDP होती है 35 Watt की लेकिन यहां पर दोस्तों TDP अब तक जाती है 54 Watt तक और max temperature आपको मिलते है 105 degree तक यानि कि यहां पर जो temperature के मामले में i5 10500H यहां पर अच्छा परफॉर्म कर जाता है अब बात करें दोस्तों benchmark scores की Geekbench 5 की recording i5 10500H single core में 1178 points देता है और multi core में 4934 points देता है जबकि बात करें राइजन 5 4600H की तो यहां पर Geekbench 5 score में single core में राइजन 5 4600H परफॉर्म करता है 1082 points multi core points आते हैं 6479 तो यहां पर दोस्तों multi core performance आपको अच्छी मिल जाती है जबकि single core performance आपको i5 10500H में अच्छी मिलती है अब बात करते हैं दोस्तों cinema bench R23 की तो यहां पर दोस्तों i5 10500H single core में 1235 score किया है जबकि multi core में 8200 score किया है वहीं बात करें राइजन 5 4600H की तो यहां पर Cinebench R23 में single core में आपको मिलता है 1162 points जबकि multi core में इसने score किया है 8934 points यानि कि यहां पर multi core performance आपको अच्छी मिलती है तो दोस्तों overall बात करते हैं multi core performance की तो यहां पर Ryzen 5 4600H काफी अच्छी multi core performance देता है आपको memory clock भी 3200 MHz support करता है तो यहां पर multi core यानि कि octa core performance यहां पर आपक अच्छा perform करेगा महीं बात करते हैं gaming की तो gaming में i5 10,500H अच्छा perform कर सकता है दोनों ही CPUs काफी अच्छा perform करते हैं दोस्तों और under 60,000 laptop में या फिर above 60,000 या around 60,000 laptop में आपको देखने को मिल जाते हैं और दोस्तों यह वीडिट देखने के लिए धन्यवाद वीडियो पसंद कर दो दोस्तों यह वीडिट वीडियो करी अच्छा